हाय एवरीवन, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी बहुत ही टेस्टी breakfast की रेसिपी। आप इसको सुबह को breakfast में भी खा सकते हैं या शाम को आप इसको नाश्ते में भी बना के खा सकते हैं। इसको बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही कम समय में इसको हम बना के रेडी कर सकते हैं और ये बहुत हेल्दी भी है। ये बच्चे से लेकर बड़े तक बहुत ही पसंद से खाएंगे। ये इतना टेस्टी बन के रेडी होता है। तो चलिए हम इसको बना लेते हैं। इसको बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक चम्मच तेल डाल दिया है। और जब हमारा तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा ना, तो यहाँ पे हमने आधा कप मूंगफली ऐड किया है और इसको हम ना भून लेंगे। देखिए यहाँ पे हमारा मूंगफली भून गया है, इसका कलर चेंज भी हो गया है। अब हम क्या करेंगे ना, इस सारे मूंगफली को एक बर्तन में निकाल लेंगे। फिर फ्रेंड्स हमने क्या करना है ना, उसी तेल में जो हमने मूंगफली भूजा था उसी तेल में हम डाल देंगे हाफ टी स्पून जीरा, यहाँ पर जाएगा पिंच भर Hing और ये सारे चीज़ अच्छे से चटक जाएंगे ना, तो यहाँ पे हमने एक मीडियम साइज़ के प्याज को ना बारीक चॉप करके डाल दिया है। साथ ही यहाँ पे तीन हरी मिर्च को भी हमने छोटे छोटे टुकड़ों में कट करके डाल दिया है और इन सारे चीज़ों को हम भून लेंगे। प्याज को ना हल्का पिंक होने तक हम भूनेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमारा प्याज हल्का पिंक हो गया है। अब यहाँ पे हम डाल देंगे एक आलू। तो हमने इस आलू को ना बहुत ही छोटे-छोटे टुकड़ों में कट किया है और इसको यहाँ पे हम ऐड कर देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर, साथ ही यहाँ पे डालना है ना थोड़ा सा नमक, बाकी नमक हम बाद में डालेंगे। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे और यहाँ पे अपने गैस के फ्लेम को एकदम लो करके ना इसको ढक के हम तीन से चार मिनट तक पकने देंगे, जब तक हमारा आलू सॉफ्ट ना हो जाए। जब तक हमारा आलू सॉफ्ट होगा ना तब तक देखिए यहाँ पे हमने poha ले लिया है, जिसको हम लोग चिवड़ा भी बोलते हैं। और इसको हम क्या करेंगे ना, वाश कर लेंगे। तो इसको हमने ऐसे गमले में वाश नहीं करना है, यहाँ पे हम एक ना जाली वाले बर्तन ले लिए और इसके नीचे हम कोई भी बर्तन रख देंगे, फिर हम इसको वाश करेंगे। ऐसे चिवड़े को धोने से ना ये एक दूसरे में चिपकेगा नहीं, बहुत ही खिले खिले हमारे पोहे बन के रेडी होंगे। तो देखिए इस तरीक़ा से हम ना चिवड़ों को धो लेंगे, इससे सारे गंदगी भी निकल जाएगा और हमारा चिवड़ा भी अधिक गलेगा नहीं, एकदम खिले खिले हमारे पोहे बन के रेडी होंगे। यहाँ पे देखिए हमने ना चिवड़े को धो लिया है और हम आपको दिखा देते हैं कितना गंदगी निकला हुआ है इस चिवड़े से। देखिए कितना गंदा पानी निकला हुआ है ना। अभी हम इसको साइड में कर देते हैं और इस चिवड़ों को ना हम लगभग दो मिनट के लिए रख देंगे ताकि अच्छे से फूल जाए। तब तक हम देख लेते हैं हमारा आलू गला है कि नहीं। तो ये देखिए हमारा आलू भी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसको एक बार मिला देते हैं और यहाँ पे चिवड़े को ना भिगो के रखे हुए लगभग दो से तीन मिनट भी हो गया है। तो हम इस सारे पोहे को इसमें डाल देंगे। इस तरीक़ा से ना फ्रेंड्स एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत ही पसंद आएगा। अब ये सारे चिवड़ों को इसमें डालने के बाद अच्छे से मिला देंगे और यहाँ पे अपने गैस के फ्लेम को हम हाई कर देंगे। हाई फ्लेम पर हम ये सारे काम को करेंगे। देखिए इसको अच्छे से हमने मिला दिया है। अब यहाँ पे हमने जो मूंगफली को भून के रखा था ना उसको ऐड कर देंगे।
और साथ ही यहाँ पे हम डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो थोड़ा सा नमक हमने पहले डाला था और फिर हम यहाँ पे थोड़ा सा यूज कर देंगे। और यहाँ पे हम डाल देंगे हाफ टी स्पून फ्रेंड्स चीनी। ये डालना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, ये ज़रूर डालिएगा, इससे ना पोहे में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। ये बिल्कुल मीठा नहीं होगा लेकिन इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। और यहाँ पे देखिए इसको ना हम मिला देंगे और इस तरीक़ा से एक मिनट तक हम इसको भूनेंगे, ज़्यादा नहीं भूनना है। और यहाँ पे देखिए हमारे पोहे ना एकदम खिले खिले बने, बिल्कुल एक दूसरे में नहीं चिपके हुए हैं। अब हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे थोड़ी सी कटी हुई धनिया पत्ते डाल देंगे और इसको मिला देंगे। और लीजिए फ्रेंड्स हमारा poha बनके रेडी हो गया है। आप इसको शाम के समय चाय के साथ खा सकते हैं या सुबह को आप अगर breakfast में खा रहे हैं तो गर्मा गर्म दूध के साथ खा सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी बन के ये poha रेडी हुआ है। अब हमने इसको गर्मा गर्म कर दिया है सर्व। फ्रेंड्स अगर आज का रेसिपी आपको पसंद हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Bye friends, take care.